फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंट एजुकेशन यानी FEE यानी डेनमार्क ने भारत के दो और समुद्र तटों को इस साल ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट से सम्मानित किया हुआ है। तो जिसके बाद भारत में ब्लू फ्लैग सर्टिफाइड बीचेस की संख्या अब 10 हो गई है और पिछले साल भारत में आठ बीचेस यानी कि शिवराजपुर गुजरात में है जो कि, और घोघला दीव में है, और कासारकोड जो कि पदुबिद्री कर्नाटक में है, और कप्पल केरल में है, और ऋषिकोंडा आंध्र प्रदेश में है, और गोल्डन ओडिशा में है, और राधानगर अंडमान और निकोबार को ये सर्टिफिकेट दिया गया था, जो इस साल भी बरकरार रखा गया है। और इसके अलावा इस साल दो और नाम लिस्ट इस लिस्ट में शामिल हो गए हैं, वो और वो है तमिलनाडु का केवलन बीच और पांडुचेरी का ईडन बीच। तो इस तरह कुल मिलाकर अब भारत में ब्लू फ्लैग सर्टिफाइड बीचेस की संख्या दस हो गई है। तो अब जानते हैं कि क्या है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट। तो आपको बता दें कि ब्लू फ्लैग दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित और मान्यता प्राप्त इको लेवल अवार्ड है, जो समुद्र तटों, मरीना बीच और सस्टेनेबल और बोटिंग टूरिज्म ऑपरेटर्स को दिया जाता है। तो ये सर्टिफिकेट जो है एक अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी संस्थान यानी कि FFE यानी कि फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन द्वारा दिया जाता है। तो FFE की स्थापना जो है वो साल 1985 में फ्रांस में की गई थी और इसके दो साल बाद यानी कि उन्नीस सौ सतासी से इसने अपना काम शुरू किया और 2001 से ये यूरोप के बाहर भी लागू किया गया और ये सर्टिफिकेट एक साल तक वैलिड होता है। तो ये कैसे दिया जाता है ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट? तो आपको बता दें कि किसी भी देश के समुद्री तटों को ये सर्टिफिकेट देने के लिए कई क्राइटेरियाज तय किए गए हैं। जिस भी देश के समुद्री तट इन पर खरे उतरते हैं उन्हें ये सर्टिफिकेट दिया जाता है। तो ऐसे लगभग 33 स्टैंडर्ड हैं जिन्हें इस सर्टिफिकेट के लिए पूरा किया जाना ज़रूरी होता है। तो इन स्टैंडर्ड को पूरा करने के बाद ही बाकी स्टैंडर्ड को ध्यान में रखा जाता है और इनमें environmental education and safety, water quality और एनवायरमेंटल मैनेजमेंट और मुख्य रूप से शामिल है। तो फ्रेंड्स, ब्लू फ्लैग दर, दर्जा पाने के लिए नामों की सिफारिश एक इंडिपेंडेंट नेशनल जूरी द्वारा की जाती है, जिसमें पर्यावरण के जानकार और वैज्ञानिक शामिल होते हैं। और ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट पाने वाले बीचेस को दुनिया के सबसे क्लीन बीचेस में से एक माना जाता है, यानी बहुत ही साफ सुथरा पानी होता है वहाँ का। तो भारत जो है दुनिया के उन 50 देशों में शामिल हो गया जिनके पास ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेट वाले समुद्री तट हैं। तो ये भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट है। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो, कृपया इस कमेंट्स में लिखें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Tourist India चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखें।